माता शत्रुह, पिता वैरी, येन बालो, न पाठितह, न शोबते, सभा मद्धिये, हंस मद्धिये, बको यथा अर्था, भी माता पिता बच्चों के लिए शत्रु के समान है, जिनोंने बच्चों को पढ़ाया लिखाया ही नहीं, अच्छे शिक्षा ही नहीं थी क्योंकि अनपढ़ बालक विद्वानों के समों में अच्छा नहीं लगता, उसका तिरसकार होता है, विद्वानों के समों में उसका अपमान उसी प्रकार होता है, जैसे हंसों के जुन्ड में बगुले की स्थिती होती है चानक के कहते हैं, केवल मनुश्य जन्म लेने से ही बुदिमान नहीं हो जाता है, उसके लिए सिक्षित होना भी अत्यनते आविशक है, शकल सुरत अकार प्रकार तो सभी मनुश्यों का एक जैसा ही होता है, परंतो अंतर केवल उनकी विद्वता से ही प्रकट होता है, जिस प बच्चों को ऐसी शिक्षा दें, जिससे वे समाज की शोभा बन सकें, चानक के का ये श्लूप आपको कैसा लगा, आप कॉमेंट करके जरूर बताईएगा, और आप इससे कितने सहमत हैं, ये भी बताईएगा.